इस विल्कम तु यॉर अन यॉर चैनल नेप एडूकेशन नौ तुदे आम गूंग तुब दिस्क्रस अबाट दा फाइलम इसकलमेंटिस अभी जो टेक्स्टोनॉमी का सिरी चल रहा है उसमें हम लोग सभी टॉपिक को एक एक करके फाइलम को ख्लाल कर रहा है क्लियर जिसमे में CBSE board के लिए अप तु दा फैलम और NEB के लिए हम लोग ख्लास तक क्लासिफाइ कर रहा है यह सो बिसे दाइओ बोद्व भुट सीवेसी और NEB नेपल बोड के लिए भिए तो नेपाल बोड में आप लोग दोगे ऐसकलास टक पढ़ना है और CBSE Board में यहाब टुटिव अ टो थारन स्रल आप लींगे लिम्स के बच्चите नहीं लोड भाल्म निम्स मंथ और निम्स में यह जोड नेम है तक यहां पे अभी तक जो हम लोग परेता है। यहां पे system grade of body organization आ जाता है। बर्मी का मतलब होता है थम जैसा होता है। बाहर से आपको जो कुटे की लोगा वह सिग्मेंटे तो दिखेगा। लेकिन बट एक्चुली इस अंसिग्मेंटे और ट्रिप्लो ब्लास्टिक। यहां अल्रेडी टर्म्स बता चुक है। इसमें इक्टोडर्म, इंडोडर्म और मिजोडर्म। अगर बेसिक टर्म्स को देखना है तो यहां शर्च इन प्लेलिस्ट ओबर देर। तो यहां गेट वीडियो। यह बाइलेटरली सिमेट्रिकल होता है। मेंस लेफ्ट और राइट में डिफ्रेंट सेट है। इट का बीवाइट इन तो इक्वाल हाप्स इन सच ए वे वेट वन हाप्स इसमेंट का भी हम लोग एक्स्पेंट कर चुके हैं। बेसिक टर्म्स ऑफ दे जुलोजी का वेडियो आपको मिल जाएगा इसी चैनल में। तो इसी चैनल में। नेक्स्ट इसमें आता है बोडी कॉबर्ड विद थीक, फ्लेक्जेवल, ननलेविंग, श्क्लेडो प्रोटीन का बनता है कुटिकल। यह बेरिंग करता है इस्पाइन और ब्रिस्टल्स का मतलब है यह प्रोजेक्शन होता है जो कि इसको लोको मोशन में हेल्प करता है इस्पाइन डाता है। इपिडर्मी, सिंसाइशिल और सिल्लेट यह भी एक्स्पेशन कर चुके हैं इससे पहले हम लोग फालम ने में है इस्पाइन प्लेटियल मैंतिस उसमें भी सेम इपिडर्मी होता है वहां भी एक्स्पेशन कर चुके हैं अगर टर्म में कन्फूजन हो तो यू कैन सी बीड करता है लेकिन नियर्वाट अल्ड़ इंडिविजोर्स अफ दे सेम इस्पेशिज आप दे सेम नंबर आप दे सिल्क और नुक्लिय इसमें मॉस्कुलर सिस्टम देखेंगे मॉस्क्राइब सिर्फ लॉंगी चुनल मसल सिसमें मिलता है अंडर्स्टूड फ्यू कंप्लेट अल्मेंटर कनल मीस्ट वाट देर टू सेप्रेट ओपनिंग जोगा वन इस मींट पर दा इंजेशन अड एंडियों एक हेंट से इंजेशन करता है और एक आप्निंग से इंजेशन करता है इस से पहले अप्तु दा फौलम प्लेट्री मंद आप्टिर हम लोग प छॉकुली शि्स्टम अपसिन्ट होता है bodies इसका जो होता है एक्स्क्रेटरी सिस्टम ह dato जो के चा स्य का बना होता है Toyota S produ अटा है यह एक सिल होता है रैनिटीस न जो की औगलेशन्ज होता है इसका जब हम लोग देखते हैं एक्सक्रेटरी सिस्टम तो बोड़ी में पोस्टिरियर साइड में लोंगी चुलनल एक्सक्रेटरी डग जाता है आगे चलके यह ड़क्त बहुत सारे आपको ट्रांसवर्स केनाल से आपस में फ्यूज हो जाता है लाज नंबर अब ट्रांस इस तरह से यह पूरे बोड़ी में पोस्टिरियर नं तक चला गया यही से एक्सक्रेटरी प्रोड़क्त को कलेक्ट करता है और यह ट्रांसवर्स केनाल आपस मिला और यहां पे एक प्रोपर एक्सक्रेटरी पोर्स होता है आपनिंग अफ ट्रांसवर्स निकलता है इसपा नर्वस室्ब्... इसमें बहुससारा सरकम्सेंट्रिक नव्डिंग होता है बहुस सारा गैंग्लियोन मिलेग जाता जैसे से इसके एंटीर पार्ट में देखेंगे तो बहुँ सारा नर्व्य सर जैसे आपको गैंग्लियोन मुलेंगे इस फिर्वर्व टोंसे ही रींग पार्ण से एक अधा झाता है यह i नर्वस सिस्टम कम्प्लिकेटेड ही कहा लाता है इसके बाद लोग जाते है इसके तो इसे इस ऑर्गेन कंसिस्ट ऑफ देस सिलेतेट पीट्स होता है या ग्लैनलो सिंसरी होता है बिस्टल या भी है आईSpot है, these are the sense organ over there maximum animals of this is the diocese या जिसको बाउसकोब लोक कहता है unisexual या sikes compris यह sexual dimorphism year, sexual dimorphism means what male and female can be differentiated externally यह externally male or female इसको मेरोक difference कर लेता है खास करके यह differentiate होता है from the posterior part in the tail region, tail region मेn इसके बाद इसका जो male होता है वह smaller than female, gonads and gonoduct may be single or double, eggs microscopic हो सकता है, with catenus cells होता है, development जो होता है इसका direct भी होता है या indirect भी होगा, इसके larva कोम लोग, rapidity form of the larva, phillary form of the larva, microfile area, like this, it is the classified, यहां पर मैं एक बात बोलू, तो कुछ author या कुछ geologist कहिए, they used to be the taken phylum as a super phylum, इसको super phylum में भी लेते हैं, और जिसको अब हम लोग class में पढ़ने जा रहे हैं, उसको phylum में include करते हैं, so don't be confused over there, जो आप लोग के reference book में चलता है, मैंने उसको follow किया, तो इसको phylum मान के चले, और जिसको और सब geologist phylum मान के चलत हैं, okay, now there is the, if you see the classification, तो इसका एक class है, that is the roti phera, yes, जिसका रोटा का मतला होता है, will and phera means to bear, इसमें mostly marine and rarely fresh water, microscopic होता है, critical hardened होता है, cell like lorica, lorica मतला है पहले जो लगायता होता है, यह dress, इस टाप से, यह longitudinally भी ऐसे segment में दिखता है, okay, anterior end with a ciliary disc, यह corona, yes, अभी corona COVID का है, बहुत ही हला भी यह market में, yes, लेकिन यह pollen ही, जो लोजी में introduce है, लेकि आधर पार्ट में यह will organ होता है, जो की ingestion और locomotion में help करता है, यह roti phera animals में होता है, post channel, posterior end होता है, इसका जो foot होता है, वो forked with the cement gland, yes, foot अगर देखेंगे इसका, तो foot होता है, और यहां से दो टो जैसा ऐसे fork निकलता है, और इसमें cement gland, cement gland का मतलब है, यह एक adhesive tap का substance से grid करता है, जो इसको attach होने में help करता है, इसलिए इस gland का नाम दिया गया cement gland, इसका भी digestive tract incomplete या complete हो सकता है, इसके elementic नाल में grinding organ, जहां पे यह food को break करता है into the small pieces, उसका नाम देतम लोग mastix, जो की cuticle से aligned होता है, इसमें पेर अब ब्रांच्ट और कोईल प्रोटोनेफरिडिया विद फ्लेम सेल्स, फालम प्लेटेल में इसमें, इसमें detail पर चुगें फ्लेम सेल्स को, आई sports usually present, इसके बाद अगर इसका characteristic जहते हैं लोग, यह unisexual होता है, इसमें no-larval stage, means development is the direct, reproduction, sexual भी करता है, और कुच्चो को मठरलाइज ओवन इसमें सब्स्टरिक आई इसमें इसमें इसमें, इसमें माइक्रोकिक, मैरेण और अर्सस्वाटर, इसमें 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 कॉर। होता हैएफौ क्योहित होता है जो भी देखे बास कम्टिट होता है मौग सौरंडेट विट स् acá 72 मोस्पर रीक उनिसी उनीसेख्णी रीसे र्या बाइसेम्ड रहना सकता है रिकर उमक नढ़ेस मेंस विदॉट एनी लार्वल इस्टेज ओवर देर इस एक्जाम्पल हो गया केट्रो नोटस मेक्रो डेस्यस लेपिडू डर्मिला एट्सेटरा इस टेर अगर आप लोगो मैं बता दू दिस इस इस चैनल ओवर देर इस्पेशली यह साइन्स और जुलोजी लेवल का है अगर आप लोगो किसी टॉपिक पर खास अगर चाहिए तो कॉमेंट कीजिए टॉपिक को भी कॉमेंट की जिए साथ में किस लेवल के लिए चाहिए क्यूकि सेम चीज्य हम लोग अलग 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 तरीका से अलग-अलग एक्स्पेड़ फॉर में पढ़ते हैं, सो यू कैन् नेक्स्ट क्लास है थर्ड क्लास जिसका उतल होता है कैनियो मिन्स टू मूब इसमें माइक्रोस्कॉपिक है यह बहुत ही छोटा होता है इसका बोड़ी देखेंगे 13 और 14 ओवर लैपिंग रिंस होता है अब लोग देखें लोरेका में यह एक दूसरे पर अबर्लैपिंग था लाइक दिस और इसको में यह को करतें जोनाइड्स कोटेकल इस्पाइन ही होता है बट विदार सिल्या उसमें सिल्या नहीं होगा इसत्राफिस ट्रॉह टॉक्ट छाय एंटसने ईस्वर्य स्वर्ण गोडेर बीव बाला है डॉट यह विट टॉट न majesty and Syndrome regard लिया सेलएंड अर यूनिसेख्वल, अनियुनियुसमर फिलेजीया अरो हूता है, ग्जांपल हो गया है, पिल्किनाम वाल। centrodaris okay signofs इस इसे एटिस्ट गिस्ट ऑपन इस एक्जंपल नमें निमयों मॉर्फा करते हैं इसको या गौडि या उकिए इसमें साइज भायरी करता है फ्यू मिली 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 मेटर से लेकि वन मीटर तब इसका जो लार्वल फॉर्म्स होता है वह परासाय। उता है लेकिन adult free living हो जाता है बड़ा प्रिकुलियर काइटेस्टिक है लारवल फर्म साथ परसाइटिक बट एडल हो जाता है इसका फ्री लिविंग बोड़ी लॉंग होता है स्लेंडर कॉमनली कॉल्ड हेर वंस इसको हेर वंस हम लोग कॉमनली कहते हैं body is covered by the criticals इसका जो एलिमेंटरी कनाल है हुआ complete है लेकिन एनस ना होके इसमें क्लोका होता है वाट आपन जैसे यह एलिमेंटरी कनाल आया एलिमेंटरी कनाल यह जाके आपन होता है साथ में इधर से देज़ गुनार्स का भी आता है और यह दोनों मिल के तब आपन होता है आउटसाइड बाय दे वन कॉमन आपनिंग इसलिए इसको लोग नाम देता है क्लोका यहां पर एनस ना होके यह एलिमेंटरी कनाल मिंस इंटेस्टाइन है और यह गुनार्स मिंस वहां से गुनार्स ड़क्त आया फ्रम दे टेस्टिस या ओबरी तो यह दोनों आता है और उस इसके बाद अगर अब लोग बात करते हैं जो समझ में ना आ है यू कन वे दर कॉमेंट ओबर दिये आइस एक्स्प्लेंट अगें इन दे नेक्स्ट ताइम नेक्स्ट वीडियो ओबर दिये यह निमा का अंतलब थ्रेड इडिसका अंतलब फॉर्म यह एक्क्वेटिक है ट जो की एक्स्प्लेंट कर चुके फालम प्लेटिल वेंटेस में बॉडिवाल विद लॉंगी चनल फाइबर्स वनली अली बात की यह दैस्टिप ट्रैक्रिस का कंप्लेट होता है विद मॉस्कूलर फैरिंस फैरिंस थोड़ा सा ज्यादा मॉस्कूलर होता है और इसमें ग्ल प्लेटर देक्शन और सस्यू रिडिंडरेशन नहीं होता है इसका अगर एक्जांपल देखते हैं जो सबसे कॉमन हम लोग इस फालम का एक्जांपल देते हैं इस श्चरीशलम्रीक्वाइड जिसको रौंड वर्म कहते हैं उकरियए उकरिया वेंके ट्राफ्टय फालेरिय if you have any confusion and if you want to get the video on the any topic of the strategy you can comment over there i shall try my best here as soon as possible it will be uploaded and one request all of you have if you feel it is a very informative over there to like olly share and please subscribe to my channel if you haven't subscribed it Okay, thank you very much. See you again in the next video.